हेलो फ्रेंड है फ़ैन, पता नहीं क्यों मेरा फ्रेंड्स एंड फैंस आजकल फ्रेंड है फ़ैन हो गया है। लेकिन बात यह है कि आज जो हम बात करने वाले भाई साहब, वो सिर्फ बात बात नहीं है, वो ऐसी बात है कि जब आप सुनोगे तो बोलोगे क्या बात है, मुझे शायर होना चाहिए वैसे तो। लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा अल्टीमेट SECRET TO HAPPINESS, खुशी का अल्टीमेट SECRET बताऊंगा। ये बता रहा हूँ, ये आपने बात अगर अपने दिल में बांध के, पल्ले बांध के रख दी ना जानी, तो मैं बता रहा हूँ पूरी ज़िंदगी खुश रहोगे। और बात यह है कि जो है ना लफ्ज़ के, ये जो जुमला है कि भाई लोग क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे, इस बात को आप लुल मार दें। क्या मार दें? लुल। क्या? तीन दफा बोलो, क्या क्या लुल, क्या लुल। हाँ, इसको इग्नोर कर देना है, इसको फारिग करा देना है भाई कि लोग क्या कह रहे हैं, आपने सोचना नहीं है। क्यों? क्योंकि मैं आपको एग्जाम्पल दे के समझाता हूँ, ठीक है। तो ये बात ये कि होम टाउन जो था हमारा, बहुत बात बात करने लग गया हूँ मैं। होम टाउन जो था मेरा लड़काना, उधर ये सीन था कि वहाँ पे एक छोटा सा पार्क है जिसका नाम है बख्तावर पार्क। अब उस पार्क का क्या सीन है कि भाई रात को वहाँ पे अमीर बाप की बिगड़ी औलादें आती हैं और वो जो है वॉक करने लग जाती हैं। वो उसके वो बने हुए हैं उस तरह फुटपाथ, वहाँ पे वॉक करने लग जाते हैं। तो हम अक्सर रात को चले जाते थे ऐसी जो है पूंडी शूंडी करने। यार तब मैं बहुत छिछोरा होता था, ठीक है, इससे भी ज़्यादा छिछोरा होता था, सही है। तो वहाँ मैं जाता था, ठीक है, अब क्या करें, जाता था तो जाता था। तो दिन के टाइम वहाँ पे कोई नहीं आता था, फिर रात को अमीर बाप की बिगड़ी औलादें आती थी तो हम दे, देखने जाते थे। और दिन के टाइम हम वहाँ पे एक दफ़ा चले गए, तो वहाँ पे ये सीन हुआ कि एक फैमिली आई। अब फैमिली आई, मैं उससे पहले बता दूँ कि ये जो क्लासेस हमने डिफाइन कर दी कि भाई lower class, middle class, upper class, ये एक तो मैं क्लासेस की समझ नहीं आती है, फजूल सी बात है, किस तरह मैं बोलूँ, लेकिन ऐसे समझ लो कि उनके माली जो हालात थे ना वो अच्छे नहीं थे, माली हालात अच्छे नहीं थे, तो कह देते हैं for the sake of understanding कि वो लोअर क्लास से ताल्लुक़ रखने वाले लोग आए थे। एक फैमिली आई थी बाइक पे। अब बाइक पे वो मियाँ आया, मियाँ बाइक पे बैठा हुआ है, पीछे उसकी बंदी बैठी हुई है, बीवी उसकी, भड़म करके आधा जिस्म इधर है आधा जिस्म उधर है, लेकिन जानी जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है वो सही जगह पे, क्योंकि वो बैठी बाइक पे उसी तरह से है जिस तरह बाइक पे बैठने का हक अदा करना चाहिए, यूं करके बैठी है। अब आगे बंदा बैठा हुआ, दो तीन बच्चे उन्होंने बगलों में लगाए हुए हैं अपने। जैसे वो पार्क में आए सीधा जो है, अब उस पार्क की मैं थोड़ा आपको शक्ल बता दूं किस तरह की है कि जो पार्क बड़ा टूटा फूटा पुराना सा हो गया, सही है, अब मुझे नहीं पता अब क्या सीन है, लेकिन तब वो ऐसे टूटा फूटा ही था। वहाँ पे डायनासोर शाइनोसोर उन्होंने रखे हुए हैं, लेकिन डायनासोर भी बड़े अजीब हैं उनके, एक किसी का धड़ नहीं है, किसी का सर नहीं है। डायनासोर पूरा खड़ा हुआ है, सर नीचे पड़ा हुआ है और उसकी पूंछ से मटीरियल गिर रहा है, टूट रहा है, चार सुराखें पूंछ में, इस तरह से है। पेट पेट फटा हुआ है, बच्चा जो है वो मुंह में जा रहा है तो पेट से बाहर आ रहा है, इस तरह मतलब। और जो घास है वो भी अनइवन सी है, ऊपर नीचे जो झूले हैं वो भी टेढ़ी फेढ़ी से पे चल रहे हैं, बस हो रहा है, ठीक इस तरह है, कोई आता नहीं है मतलब। वहाँ पे वो फैमिली, ओ सॉरी, आ गई, वहाँ पे फैमिली आई।
तो जी उसने क्या किया कि अपनी बीवी को बिठा दिया उस यूँ टेढ़ी फेड़ी झूले पे, और बीवी को झूला झूलने शुरू कर दिया, हंसने आपस में। <laughs> बच्चे जो है ना वो उन्होंने ये अजीब अजीब ये मचाया हुआ है, वावेला मचा दिया है, कोई इधर जा रहे हैं उधर जा रहे हैं, पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं, डायनासोर की पूंछ ऊपर कर रहे हैं, बोर्ड में घुस रहे हैं, मुंह से निकल आ रहे हैं, पता नहीं क्या कर रहे हैं, बस खुश है लगे हुए हैं, ठीक है। तो मेरा दोस्त कहता है, जो हम लोग जो ऐसे अमीर बाप की बिगड़ी औलादों की पूंडी करने जाते थे, तो उनको देख के मेरा दोस्त बोलता है भाई क्या पेंडू, जाहल किस्म के लोग पेंडू, ये क्या करने आए इधर। मैं कहा बेटा देखो, उसके मियाँ को, उसकी बीवी को, इन सबको एक बात की फिक्र नहीं है, और वो बात क्या है कि लोग क्या कहेंगे, और इसी वजह से वो खुश हैं। वो जैसे भी वो खुश हैं, फैमिली को एंजॉय करने लेके आया है, वो खुश है भाई साहब। ये जो जो भी लोग, जो भी क्लास, जो भी क्लास ये सोचना छोड़ देती है ना कि लोग क्या कहेंगे, वो खुश रहती है। अब मैंने अक्सर नोट किया कि जो लो क्लास, लोअर क्लास है, मतलब बार बार बोलना अजीब लगता है, जिनके माली हालात उतने आला नहीं है, जितना कमाते हैं उसी में खुश है, वो वाले लोग अगर वो ये सोचते हैं कि लोग क्या कहेंगे को हम फारिग कराते, तो वो हमेशा खुश रहते हैं। और अक्सर ये नोट किया कि लोअर क्लास ये सोचती ही नहीं है कि लोग क्या कहेंगे, और वो खुश रहती है। तो एक तो ये क्लास, और दूसरी जो है वो दूसरी बड़ा बड़ा और ये अपर वाली जो क्लास है वो, क्योंकि भाई अमीर का क्या है, अमीर ने जो है फटी जीन्स पहन लेनी है तो लोग कहेंगे तो फैशन है, उसको तो लोग कहने वाले भी लोग नहीं है ना, ये भी मसला है ना, उसको लोग कहने वाले भी नहीं। तो लेकिन अगर जो है ना वो वैसे भी फिक्र भी नहीं करते, उसने बहुत अमीर बंदे ने, अपर क्लास ने अगर अपनी बीवी को लेके जाना है घूमने के लिए बच्चों को, तो वो चला जाएगा दुबई शुबई इधर उधर कहीं ले जाएगा, बख्तावर पार्क नहीं लाएगा, लेकिन जाएगा, वो खुश रहेगा, वो भी खुश रहेगा। लोअर क्लास वाला है वो भी ही होंगे फ्लाइंग सिंगल सिंगल फ्लाइंग पाक, तो वो भी जाके बख्तावर पार्क में भी खुश होके आ जाएगा, सब ठीक, सब ठीक, ठीक है। नीचे वाला भी खुश, ऊपर वाला भी खुश। अब सबसे बड़ा चूतिया कौन? Middle class. मिडिल क्लास में कौन आते हैं? बहुत सारे लोग, मेजॉरिटी हमारी मिडिल क्लास में ही आती है, जो कि खुश कभी नहीं रहती है। और क्यों? क्योंकि वो सोचती है कि ये क्या कहेंगे, वो क्या कहेंगे, कि वो क्या कहेंगे, वो क्या कहेंगे। अब मिडिल क्लास वाला आदमी हमेशा अपर क्लास पे जाना चाहता है, वो अमीर होना चाहता है, वो अपनी बीवी को दुबई शुबई इधर घुमाने ले जाना चाहता है, लेकिन क्योंकि वो कर नहीं सकता तो फिर वो क्या करता है कि इधर जोर टाउन भी नहीं छोड़ेगा, फिर वो इचरे में भी नहीं छोड़ेगा, इधर भी इधर भी नहीं छोड़ेगा, यहाँ पे भी नहीं छोड़ेगा, वो बीच में सैंडविच की तरह फंसा हुआ है, सैंडविच की तरह फंसा हुआ है, बस वहीं पे वो दबा दबा रहेगा। तो क्यों? क्योंकि वो सोचता है कि लोग क्या कहेंगे, मैं ऐसा हो गया तो लोग क्या कहेंगे, ऐसा हो गया तो लोग क्या कहेंगे। ये जो सीन है ना, इसको ऑफ करा दो, आप खुश हो। क्योंकि भाई मैंने दो चीज़ें दो चीज़ें चोरी की हैं, चोरी एज इन के इंस्पिरेशन ली है मैंने। एक तो यंगस्टनर से, उनके गाने से जिसका नाम है असली है, तो Talha Anjum, Talha Younis, thank you, love you. तो असली है जो गाना है, असली है भाई, उस पर मैं अमल करके ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। असली है, असली है यार, असली है। सीधी सी बात है भाई, अगर आप जा रहे हो किसी रेस्टोरेंट, आपको शीशे और शीशे नहीं भाई, वो वो वो, वो छुरी और कांटे से खाना नहीं आता तो मिस कराओ, लुल्लू कराओ भाई, यूं यूं हाथ करके यूं करके खा, हाथों से खाना शुरू कर दो। मिस कराओ। लोग क्या कहते हैं भाई, शर्मिंदगी क्या होती है, क्या होती है शर्मिंदगी? कुछ नहीं होती शर्मिंदगी। इस बात पे तो शर्मिंदा होना ही छोड़ दो कि तुम्हें पता नहीं है। इस बात पे शर्मिंदा होना ही छोड़ दो कि तुम्हें पता नहीं है। नहीं पता तो नहीं पता, अच्छा बता दो किस तरह खाते हैं छुरी कांटे से, तो हम सीख लेंगे, बात ख़त्म। सही। तो इस बात पे एम्बेरस नहीं होना, एम्बेरस इस इन्हीं बात पे नहीं होना, ठीक है, कि लोग पता नहीं क्या कहेंगे मैं किस तरह कर रहा हूँ। और दूसरी बात जो मैंने एक बंदे से उठाई जिसका नाम है साहिल खान, वो बॉडी बिल्डर है, बॉडी बिल्डर है। वैसे वो बॉलीवुड का फ्लॉप एक्टर था, लेकिन अब वैसे बंदा अच्छा है, उसमें अब बॉडी बिल्डिंग करता है। उसकी एक चीज़ मैंने उठाई, वो अक्सर कहता रहता है कि भाई अपने कैप्शंस में वन लाइफ, वन लाइफ, यानी कि एक ज़िंदगी है भाई साहब, एक ज़िंदगी, एक ज़िंदगी है और उस पर सिर्फ मेरा हक है। समझ रहे हो? जिस तरह पूनम कहती थी ना वो शाहिद कपूर को विवाह में कि तुम्हें हक है, तुम मेरी तरफ रोज़ देखो, तुम्हें हक है। तो इस तरह हक है, यानी हक है तुम्हें, तुम्हारी ज़िंदगी पे हक है। किसी एक्सटर्नल बंदे की फोर्स, यानी एक्सटर्नल फोर्स किसी और बंदा डिफाइन नहीं कर सकता कि आप कब खुश हो आप कब नहीं हो, समझ रहे हो? तो भाई आपकी ज़िंदगी वन लाइफ, आप ये करना चाह रहे हो do it, नहीं करना चाह रहे नहीं करो, किसी के ये क्या है, वन लाइफ जानी। बहुत ज़्यादा देर तक जब सोचने में तंग रहो और थॉट्स तंग कर रही हो, जब ऐसे परेशान हो ना, तो यही सोचना एक ज़िंदगी है, इजी करा देता हूँ खुद को, कर रहे हो? तो असली है और वन लाइफ, ये ज़िंदगी का कानून है। और तीसरा क्या कि भाई लोग क्या कहेंगे को मारो लुल, ठीक है, यही है ज़िंदगी का SECRET OF HAPPINESS फ़िलहाल। ओके बॉयज़, तो वीडियो जो ROASTING वाली है आपसे मैं आज वादा करता हूँ, उफ, ऐसे वादे बड़े मुश्किल हो जाते हैं, लेकिन सैटरडेज़ जो हैं जानी, सैटरडेज सैटरडेज़ जो हैं वो सारे ROASTING वीडियोस के होंगे, ट्यूसडे जो हैं वो सारे ये RAZA SAMO वाली वीडियोस के होंगे। इंशाल्लाह सैटरडे को आएगी वीडियो।
इसका मतलब समझे दया।